So next is care of the nose. Nose की केयर कैसे करनी चाहिए? कीप योर नोज़ क्लीन, अपने नाक को हमेशा साफ रखें। The hairs in your nose filter dirt, so always breathe through the nose. ठीक है, हमेशा हमें अपनी सांस से सांस लेनी चाहिए। Do not pick the nose, कभी भी हमें अपनी नाक को ऐसे ऊपर नीचे नहीं करना चाहिए। Do not use a dirty hanky to blow your nose as it may cause infection. जब भी आपको कभी कफ हो या जुकाम या कुछ भी ऐसा लगा हुआ है तो उससे क्या करेंगे, आ, कभी भी गंदा हैंकी या रुमाल हमें नहीं यूज़ करना चाहिए, इससे हमें इन्फेक्शन भी हो सकती है। क्लियर? नेक्स्ट आएगी बेटे हमारे पास बात टंग की। टंग क्या है? द ऑर्गन ऑफ टेस्ट. हमें इसका टेस्ट बताती है, टंग हमें टेस्ट के बारे में बताती है। देखो ज़रा टंग की एक पिक्चर दी हुई है ना साथ में, पूरी देखो ब्रॉड कर, जो सबसे आगे वाला जो है बिल्कुल पिंक पिंक कलर का जो दिया हुआ है, वहाँ पर अगर हम टेस्ट करो तो वहाँ पर हमेशा हमें मीठे का टेस्ट पता चलता है। ठीक है, और ये जो दोनों तरफ ब्लू दिए हुए हैं वहाँ पर हमें सॉल्ट का, नमक कितना ज़्यादा है वो हमें हमेशा वहाँ पता चलता है। और खट्टा हमें कहाँ पता चलता है? ये जो ऊपर लाइट येलो कलर का दिया हुआ सॉर दोनों तरफ। और बिटर कहाँ दिया हुआ? पीछे, बिल्कुल पीछे हमारी टंग के लास्ट में, वहाँ पर हमें बिटर टेस्ट पता चलता है। तो ये प्रॉपर जगह बनी हुई है जहाँ जहाँ पर हमें ये चीज़ें पता चलती हैं फ्लेवर्स की। The tongue is the organ of taste. It has thousand of tiny taste bud that can taste sweet, bitter, salty and sour. Tongue एक ऑर्गन है टेस्ट करने के लिए और इसके अंदर बहुत सारे ऐसे बड्स होते हैं जो कि हमें मीठा, खट्टा, नमकीन, कड़वा ये सब बताते हैं। These buds have never ending which carry the message to the brain to help us taste various food item. और इसके जो बर्ड्स हैं ये कभी भी ख़त्म नहीं होते। हम जितनी बार कोई चीज़ खाते जाएंगे उतनी बार हमारे ब्रेन को सिग्नल मिलता जाएगा कि ये चीज़ हम मीठा खा रहे हैं, ये नमकीन खा रहे हैं, ये खट्टा है, ये कड़वा है। ठीक है, if we do not take proper care of tongue we can damage our taste bud. अगर हम अपना टंग की अच्छे से केयर नहीं करते तो हमारे जो स्वाद लेने के जो बर्ड्स हैं ना, जो टेस्ट वाले जो बर्ड्स हैं वो ख़राब हो जाएंगे और एक पॉइंट पर आकर हमें किसी चीज़ का स्वाद पता ही नहीं चलेगा। क्लियर?